Hello Everyone, इस वीडियो में हम class5 की math worksheet नंबर 127 करेंगे। डेट है इसकी 7 december 2021 और इसका रिलेटेड लर्निंग आउटकम है to find area of different rectangles. चलिए शुरू करते हैं आज की worksheet को, जिसमें सबसे पहले आपको चित्र पहली दे रखी है। दिए गए चित्रों को एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, परंतु बनाते समय चित्र दो में कुछ गलतियां हो गई हैं। आप किन्हीं चार गलतियों को ढूंढकर अपने अध्यापक या अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। तो आइए चार गलतियों को ढूंढते हैं हम लोग। सबसे पहली गलती यहाँ पर आपको क्या देखने में आ रही है, देखते हैं हम लोग। देखो यहाँ पर, यहाँ पर इस तरीके से लहर सी नहीं बनी हुई, ठीक है, जबकि देखो यहाँ बनी हुई है, तो ये हमारी फर्स्ट मिस्टेक हो जाएगी। सेकंड मिस्टेक बहुत छोटी है, यहाँ पर बटरफ्लाई के जो ऊपर लगे हुए हैं उनमें इस तरीके से ऐसे बना हुआ है, जैसे ये और एक इस तरीके से गोला, लेकिन देखो यहाँ पर ये गोला नहीं है, मिसिंग है। आप देखिए, थोड़ा गौर से नोटिस कीजिए, ये आपको गलती दिखेगी। तीसरी गलती कि यहाँ पर इसकी आईब्रो यहाँ बना रखी है इस डक की, लेकिन सेकंड पिक्चर में आईब्रो नहीं बना रखी। तो मैं सर्कल करती जा रही हूँ सारी गलतियों को। तीसरी गलती अगर आप यहाँ पर ढूंढें तो देखो छोटी वाली डक की भी आईब्रो यहाँ पर नहीं बना रखी, जबकि यहाँ पर बना रखी है, ठीक है। फोर मिस्टेक तो हमारी हो गई। बाकी इस पिक्चर में, अ, सिर्फ दो, अ, मतलब च-, अ, पांच गलतियां भी हैं। पांचवी गलती भी है कौन सी, कि यहाँ पर देखो यहाँ पर भी लहर बनी हुई है, लेकिन देखो यहाँ पर नहीं बनी हुई। सिक्स्थ मिस्टेक यहाँ पर ये है कि इस तरीके से डक के विंग पर कुछ भी नहीं है, सिर्फ डक का इस तरीके से बना हुआ है विंग, लेकिन देखो यहाँ पर है, ठीक है। तो इस तरीके से इतनी सारी इसमें हमने मिस्टेक ढूंढ ली है। बाकी आप इनमें से कोई भी चार पर ही गोला कीजिएगा, क्योंकि चार गलतियां ही ढूंढने के लिए बोली हैं। आगे चलते हैं हम लोग। आज की worksheet का हमारा टॉपिक है परिमाप और क्षेत्रफल। और इस worksheet को शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल Mind Boosting Classes को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिए। राजा को एक 40 सेंटीमीटर लंबा तार मिला है, जिसे मोड़कर उसने अलग-अलग आयत यानी रेक्टेंगल्स बनाए हैं। पहली बार में उसने चित्र एक वाला आयत बनाया और दूसरी बार में चित्र दो वाला आयत बनाया, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे 40 सेंटीमीटर का उसके पास क्या है, तार है। अब यहाँ पर 40 सेंटीमीटर वाले तार से उसने एक भुजा ना आयत की 12 सेंटीमीटर रखी, दूसरी भुजा आयत की 8 सेंटीमीटर रखी, तीसरी भुजा आयत की 12 रखी, चौथी भुजा 8 रखी, ठीक है। और दूसरे चित्र वाले आयत में देखो एक भुजा उसने 14 रखी, दूसरी 6 रखी, तीसरी 6 रखी और चौथी भी 6 रखी, ठीक है।
तो अब राजा ने अपनी दोस्त रानी से कहा, क्या तुम इस प्रकार के आयत बना सकती हो? लेकिन तुम्हारे आयत मेरे आयत आयतों से अलग होने चाहिए। ठीक है तो अब रानी ने भी 40 सेंटीमीटर वाले जो तार है उससे आयत बनाने की कोशिश की तो एक भुजा 16 की, एक भुजा 16 की, एक चार की और एक चार की। तो अब इन सबका अगर आप टोटल करें तो इनका परिमाप परिमाप का क्या मतलब होता है बच्चों देखो। परिमाप का मतलब होता है ये वाली भुजा, ये वाली भुजा, ये मतलब जो चारों भुजाएँ हैं ना, इन सबको जोड़ लेना। तो 16 में अगर हम 16 जोड़ें और फिर चार में चार जोड़ें मतलब इन सबको जोड़ दें तो हमारे पास 40 आएगा, क्योंकि 40 सेंटीमीटर तार से ही ये सारी चीज़ें बनाई गई हैं। चलिए, अब यहाँ पर हम लोग एक जोड़कर भी देख लेते हैं। ये चार चीज़ें हैं, बारह बारह, आठ आठ। अब इनको हम लोग जोड़ते हैं, ठीक है? तो ये इन सबको जोड़ेंगे पहली रो वाले में तो चार, आठ आठ, सोलह, ये बीस हो गया, यहाँ ज़ीरो रहेगा, टू हमारा कैरी हो जाएगा, वन, टू और ये कैरी वाला टू, फोर हो गया। तो कितना परिमाप आया हमारा? चालीस परिमाप आया, क्योंकि चालीस सेंटीमीटर वाले तार से तो ये सारी चीज़ें भुजाएँ बनी हैं, तो चालीस ही हमारा परिमाप होगा, ठीक है। तो इसका परिमाप चालीस है, इसका परिमाप भी चालीस होगा, क्योंकि सारे चालीस सेंटीमीटर तार से बने हुए हैं, ये भी चालीस सेंटीमीटर का ही परिमाप होगा इसका भी, ठीक है। तो रानी ने उस तार को मोड़कर आयत बनाने लगी। उसने चित्र तीन में दिखाई वाली दिखाई गई आकृति वाला आयत बनाया, ठीक है। रानी ने ये वाला आयत बनाया है। अब आगे चलते हैं। क्या आप राजा और रानी द्वारा बनाए गए आयत का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं? तो क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या होता है, हम लंबाई गुणा चौड़ाई करते हैं। हमेशा जब भी हमें आयत का क्षेत्रफल निकालना हो, रेक्टेंगल का क्षेत्रफल निकालना हो या किसी का भी क्षेत्रफल निकालना हो, तो हम लंबाई गुणा चौड़ाई करते हैं। तो चित्र एक में जो हमारे पास आयत था उसकी एक भुजा थी 12 सेंटीमीटर की और दूसरी भुजा थी 8 सेंटीमीटर की। तो देखो लंबाई हमारी ये हो गई, चौड़ाई ये हो गई, ठीक है, लंबाई ये हो गई, चौड़ाई ये हो गई, यानी 12 गुणा आठ हम लोग करेंगे, ठीक है। अलग अलग भुजा करते हैं, एक 12 और एक इन दोनों में से हम 8 ले लेते हैं, ठीक है। तो 12 गुणा आठ करेंगे या 8 सेंटीमीटर गुणा 12 करें, 12 गुणा आठ करें या 8 गुणा 12 करें, उत्तर हमारा एक ही आने वाला है, ठीक है। तो 8 गुणा 12 कर लेते हैं। तो आप क्या कीजिए, 12 की टेबल पढ़ सकते हैं आप कि 12 एट सा कितने होते हैं, या चलिए हम इसको गुणा ही कर कर देख लेते हैं। गुणा कैसे करते हैं, बारह गुणा आठ है तो हम इसको इस तरीके से गुणा करेंगे, आठ दूनी सोलह हो जाते हैं, सोलह का छः इधर और एक कैरी में चला जाएगा, फिर आठ एकम आठ होते हैं, कैरी वाला एक नौ हो जाएगा। तो हमारा उत्तर आ जाएगा 96 और यहाँ पर देखिए 72 लिख रखा है तो ये थोड़ा इन लोगों ने worksheet की तरफ से थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है, 96 आ जाएगा, ठीक है, 96 वर्ग सेंटीमीटर। और अब वर्ग लगाना क्यों इंपॉर्टेंट होता है, देखो आठ सेंटीमीटर ये भी सेंटीमीटर है, ये भी सेंटीमीटर है, जब दो सेंटीमीटर का हम गुणा करते हैं ना तो वो वर्ग में बदल जाते हैं, फिर दो सेंटीमीटर का गुणा करके वर्ग सेंटीमीटर ही हमें बोलना पड़ता है। या तो आप वर्ग सेंटीमीटर बोल दो या फिर आप सेंटीमीटर के ऊपर उसकी घात दो लगा दो कि दो सेंटीमीटर का गुणा हुआ था इसलिए सेंटीमीटर और उसकी घात दो यानी सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, इस तरीके से भी लिख सकते हो, नहीं तो वर्ग सेंटीमीटर भी लिख सकते हो। चलिए अब चित्र दो कहाँ है, चित्र दो ये है, ये वाला ये है चित्र दो। अब इसका हम लोग निकालते हैं, इसकी लंबाई है चौदह और चौड़ाई है छः, मतलब जो भी हम यहाँ से ले लें, देखो मैं थोड़ा जूम कर देती हूँ यहाँ पर, हाँ तो देखो इसकी लंबाई गुणा चौड़ाई करनी है तो एक चौदह ले लेते हैं, एक छः ले लेते हैं, ठीक है। चौदह में अगर हम छः का गुणा करेंगे तो हमारे पास 84 वर्ग सेंटीमीटर उत्तर आ जाएगा, तो यानी 84 वर्ग सेंटीमीटर ये इसकी क्षेत्रफल हो गया। चित्र तीन वाला जो आया था उसमें एक सोलह और एक चार लिया जाएगा लंबाई गुणा चौड़ाई के हिसाब से, तो सोलह में अगर हम चार का गुणा करते हैं तो सोलह चौके सिक्सटी फोर आ जाते हैं, सिक्सटी फोर वर्ग सेंटीमीटर ये इस आयत का क्षेत्रफल हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से यहाँ तक आप क्वेश्चंस कंप्लीट कर लेंगे। फिर आपसे पूछा गया है आप भी इसी माप के धागे, ऊन, रस्सी आदि की सहायता से दो अलग-अलग माप वाले आयत बनाकर अपनी कॉपी में चिपकाइए और उनके क्षेत्रफल भी पता लगाइए। तो इसमें आपको करना क्या है, देखो इन लोगों ने कितने सेंटीमीटर का लिया था, चा, चालीस सेंटीमीटर लंबा तार लिया था, ठीक है। तो हम लोग भी चालीस सेंटीमीटर लंबा ही एक धागा ले लेते हैं, या फिर आपके पास आपके पास अगर धागे तो रखे ही होंगे तो आप धागा ले लीजिए, उसे नाप कर चालीस सेंटीमीटर लंबा आप धागा ले लेना है आपको, ठीक है। आप किसी बड़े जने की हेल्प से चालीस सेंटीमीटर लंबा धागा ले सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, एक पॉइंट रखिए उस आ, मतलब धागे को यहाँ से शुरू कीजिए, धागे को ऐसे अपनी कॉपी पे रखिए, इस तरीके से उसे शुरू कीजिए। अब आप स्केल ले लीजिए साइड में, स्केल से आप नापिए कि उसकी एक भुजा जो है पंद्रह सेंटीमीटर की होनी चाहिए, ठीक है। एक भुजा पंद्रह सेंटीमीटर की जैसे ही हो जाएगी, फिर आप जो है उधर से उसको नीचे की तरफ इस तरीके से ले लेंगे, ठीक है। यहाँ मान लीजिए पंद्रह सेंटीमीटर की भुजा होगी, मैंने स्केल से नाप दिया, यहाँ तक इसकी पंद्रह सेंटीमीटर आ रही है। उसके बाद मैं नीचे ले जाती हूँ इसको। नीचे जब आप ऐसे धागे को ले जा रहे होंगे तो उसे स्केल से आपको नाप कर देखना कि जो ये वाली जो भुजा होनी चाहिए पाँच सेंटीमीटर की होनी चाहिए, ठीक है। ये वाली भुजा पाँच सेंटीमीटर की होनी चाहिए। अब मान लो यहाँ तक मैं ले आई और ये पाँच सेंटीमीटर की बन गई। अब फिर मैं क्या करूँगी, फिर मैं ऐसे ले जाऊंगी, फिर मुझे ये वाली भुजा पंद्रह सेंटीमीटर की रखनी है, उसके बाद फिर मैं ऐसे ले जाऊंगी, ऐसे फिर ये वाली भुजा दोबारा से पाँच सेंटीमीटर की होनी चाहिए। तो इस तरीके से देखो एक भुजा इसकी पंद्रह सेंटीमीटर, एक पाँच सेंटीमीटर, मतलब दो भुजाएं पंद्रह सेंटीमीटर की हैं, दो भुजाएं पाँच सेंटीमीटर की हैं। अब आप पंद्रह पंद्रह पाँच और पाँच का अगर आप इनको जोड़ें तो इसका परिमाप चालीस आएगा, ठीक है, क्योंकि हमें चालीस सेंटीमीटर ही परिमाप लाना था, चालीस सेंटीमीटर के धागे से ही हमें ये बनाने थे, तो इसलिए इसका परिमाप क्या आ रहा है, चालीस ही आ रहा है, तो हो गया, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इनसे अलग बनाना था, तो इनमें देखो जिन जो ये इन लोगों ने बनाए थे ना, इन सभी बच्चों ने बनाए थे, रा, राजा और रानी ने जितने भी आयत बनाए थे उनमें से किसी का भी जो भुजाएं थी वो पंद्रह और पाँच सेंटीमीटर की नहीं थी, तो हमने इन लोगों से अलग बनाया, ठीक है। अब आप इसका क्षेत्रफल भी आपको पता लगाना है। देखो क्वेश्चन में लिखा है क्षेत्रफल भी पता लगाइए, तो पहले आप अपनी कॉपी में इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। अब क्षेत्रफल पता लगाने के लिए क्या करेंगे, पंद्रह और पाँच का गुणा कर देंगे, तो क्षेत्रफल यहाँ पर हम लोग लिखते हैं क्षेत्रफल इज इक्वल टू पंद्रह गुणा चार, सॉरी पाँच, is equal to seventy five वर्ग सेंटीमीटर इसका क्षेत्रफल निकल कर आ जाएगा, ठीक है। क्षेत्रफल आ जाएगा सेवेंटी फाइव वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपका एक आयत बन गया और उसका क्षेत्रफल हो गया सेवेंटी फाइव वर्ग सेंटीमीटर, क्योंकि पंद्रह में अगर आप पाँच का गुणा करते हैं तो सेवेंटी फाइव आंसर आ जाता है। अब आपको बनाना है दूसरा आयत। दूसरा आयत भी राजा और रानी के आयतों से अलग ही होना चाहिए। दूसरा आयत बनाने के लिए मैं क्या करती हूँ, तेरह और सात सेंटीमीटर, जैसे देखो मैंने आपको वैसे ही करना है, धागा रखना है अपना चालीस सेंटीमीटर का, दोबारा से एक धागा ले लीजिए और उसे ऐसे ही रखिए, ठीक है। चिपकाने हैं आपको ये धागे, इस तरीके से अपनी कॉपी में चिपकाते जाइए। अब आप धागे को ऐसे शुरू करेंगे तो आपको स्केल से नापना है कि वो तेरह सेंटीमीटर तक ही रखना है। तो मान लो मेरा इतना धागा रखा और ये तेरह सेंटीमीटर का हो गया, तो मैं इसे नीचे की तरफ ले जाऊंगी। दूसरी भुजा हमारी सात सेंटीमीटर की होनी चाहिए, हमें ऐसे चलते जाना और साइड में स्केल रख दीजिए, जैसे ही सात सेंटीमीटर तक धागा पहुंच जाए तो बस उस, उसे इस तरीके से मोड़ लीजिए। फिर ये वाली फिर से भुजा तेरह सेंटीमीटर की होनी चाहिए और ये वाली भुजा फिर से सात सेंटीमीटर की होनी चाहिए। तो ये दोनों भुजाएं सात सेंटीमीटर की हो गई और ये दोनों भुजाएं तेरह सेंटीमीटर की हो गई। अब आप इन सभी भुजाओं को जोड़ दीजिए तो आपका जो परिमाप आएगा वो चालीस सेंटीमीटर ही आएगा, ठीक है। अब इसका हम लोग क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। क्षेत्रफल इज इक्वल टू तेरह गुणा सात, लंबाई इंटू चौड़ाई के हिसाब से तेरह गुणा सात होगा, ठीक है। इसका उत्तर आ जाएगा नाइन्टी वन वर्ग सेंटीमीटर। ठीक है, तो इस तरीके से आप दूसरा आयत बनाएंगे। फिर क्या बोल रखा है हम लोगों को, क्या आप इस माप के तार से वर्ग बना सकते हैं? बनाए गए वर्ग की हर भुजा का माप एवं क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो एक वर्ग बनाना है 40 सेंटीमीटर से, तो 40 सेंटीमीटर का धागा है तो इस तरीके से आप लोग अगर वर्ग बनाएंगे तो उसकी एक भुजा 10, दूसरी भुजा भी 10, तीसरी भुजा भी 10 और चौथी भुजा भी 10 सेंटीमीटर की हो जाएगी। तो 10 10 10 10 ये आपके 40 सेंटीमीटर का परिमाप आ गया। तो इस तरीके से आप लोग बना सकते हैं। अब इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए हम 10 गुणा 10 करेंगे, गुणाई सॉरी <laughs> सॉरी लंबाई गुणा चौड़ाई, तो 10 गुणा 10 हो जाते हैं हमारे 100 वर्ग सेंटीमीटर। ठीक है, तो इस तरीके से ये आप वर्ग बना दीजिएगा और इसका जो है क्षेत्रफल 100 वर्ग सेंटीमीटर हो गया। तो ऐसे ही आज की worksheet यहाँ पर समाप्त होती है। अगर आप G.K Quiz खेलना चाहते हैं तो इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप जाकर खेल सकते हैं। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.